आप सभी का स्वागत है। अड़सठवीं bpsc PT का RESult आ गया है, आप मिला सकते हैं। सभी सफल अभ्यर्थियों को मेरी तरफ से शुभकामनाएं। अब रही बात कटअप की, तो आप कटअप भी देख लीजिए। आप इससे ये जो आप result देख रहे हैं जिसमें रोल नंबर दिया गया है, आप चाहें तो वेबसाइट से डाउनलोड कर लें या व्हाट्सएप पर मिल ही गया मिल ही गया होगा आपको, या फिर मेरे व्हाट्सएप नंबर का यूज करके मांग लें। मैं आपको कटअप दिखाता हूँ। मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने कहा था कि नब्बे से नीचे ही रहेगा cut off. तो मेरे वीडियो के टाइटल के अनुसार अगर हम बात करें तो बिल्कुल बात सही है। केवल you are, जी हाँ दोस्तों, केवल अनरिजर्व कैटेगरी के अभ्यर्थियों के लिए 91 cut off है। आप देख सकते हैं यहाँ पर 91 है अनरिजर्व के लिए। लेकिन अगर हम बात करें बाकियों का, और मेरे पास जो भी स्टूडेंट्स हैं या अधिकतर स्टूडेंट क्या है ई डब्ल्यू एस में है, देखिए नब्बे से नीचे cut off है। ई बी सी की बात करें तो उससे भी कम है, 86.50 है। तो मैंने कहा था कि नब्बे से नीचे रहेगा, अस्सी के आसपास जाएगा, तो अस्सी के आसपास है। हाँ, उतना सही नहीं हुआ है, बट मेरे वीडियो बनाने का उद्देश्य क्या था? उद्देश्य था कि आप लोग पढ़ाई जारी रहिए, जारी रखें और डिप्रेशन में नहीं रहें, क्योंकि आपके सामने 69 का भी एग्ज़ाम है और अगर 68 की मेंस हेतु आपने कुछ पढ़ाई कर ली है, निबंध वगैरह पढ़ लिया, डिस्कशन किया, तो आपको फ़ायदा ही होगा। क्योंकि पहली बार एग्ज़ाम हुआ था तो ठीक से कोई भी टीचर कटअप का अनुमान नहीं लगा सकते थे। फिर भी मैंने कहा कि नब्बे से नीचे जाएगा तो नब्बे से नीचे ही है। अनरिजर्व की बात कर लेते हैं तो ये नब्बे से ऊपर गया है, यहाँ पर चूक हुई है, बट बाकी मामलों में मैंने लगभग लगभग अपनी बातें सही कही है। चलिए कॉन्ग्रेचुलेसन्स और पॉजिटिव किसी वीडियो, मेरे जो वीडियो है उसके प्रति पॉजिटिव धारणा रखिए। और मैं उपस्थित हूँ, सबसे बड़ी बात है कि लोग उपस्थित नहीं रहते, लेकिन मैं उपस्थित हूँ। और आप देख सकते हैं कई लोगों ने 95 से ऊपर कटअप, 93 से ऊपर कटअप बताया था, तो उनकी अपेक्षा मेरा कटअप काफ़ी नज़दीक है। और ये आप कटअप देख सकते हैं। आप यहाँ देखिए ना, बी सी का एटी सेवन है, बी सी फीमेल का एस एट्टी है, और सबसे बड़ी बात होती है ई डब्ल्यू एस का और ई बी सी का, वो एट्टी सेवन और एट्टी सिक्स के आसपास है। धन्यवाद दोस्तों। और कोई सिक्सटी नाइन के लिए तैयारी आप लोग लग जाइए, और सिक्सटी एट के मेंस के लिए भी आप लोग ऐसे तो लग ही चुके हैं। और जो लोग ऊहा पोह में थे, डायलेमा में थे, उन्हें मैं कहूँगा कि अब नहीं, अब काफ़ी स्थितियाँ बदल चुकी हैं, आप एकदम से ज़ोर शोर से तैयारी शुरू कर दें। यहाँ अगर हम सफल उम्मीदवारों की बात करते हैं तो सफल घोषित उम्मीदवारों में अगर अनारक्षित कोटि की बात करें तो सोलह सौ इकतीस, आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग के अंतर्गत जो है तीन सौ इकतीस, अनुसूचित जाति कोटि के अंतर्गत चार सौ सतासी, अनुसूचित जनजाति कोटि के अंतर्गत बावन, अत्यंत पिछड़ा वर्ग के अंतर्गत चार सौ निन्यानवे, पिछड़ा वर्ग के अंतर्गत पाँच सौ सत्ताईस और पिछड़ा वर्ग की महिला के अंतर्गत जो है तिरसठ, कुल पैंतीस सौ नब्बे। दोस्तों यहाँ देख सकते हैं आप पैंतीस सौ नब्बे उम्मीदवारों को सफल घोषित किया गया है। धन्यवाद दोस्तों।